अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के साथ multani sohan halwa की असली रेसिपी शेयर करूंगी जो कि बहुत ही डिलीशियस बनता है और आप इसे इजीली घर पे बना सकते हैं। कौन कौन सी सीक्रेट चीज़ें हैं जो इसके अंदर ऐड करेंगे और जिनसे हलवा जो है दानेदार बनेगा, प्यारा सा कलर बनेगा। बहुत ही अहम स्टेप्स के साथ मैं आप लोगों को ये रेसिपी बनाना सिखाऊँगी। इंशाल्लाह ये रेसिपी वीडियो देखने के बाद आप खुद घर पर ही असली multani sohan halwa बनाएंगे। रेसिपी वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि फ्यूचर में भी जब मैं कोई सुपर यमी रेसिपी अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिले। तो चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले यहाँ पर हम एक पतीली में दो कप के करीब समनक यानी कि अंगूरी ऐड करेंगे और साथ ही हम इसमें दो कप के करीब मैदा ऐड करेंगे। और मैदा को जो है आप लोगों ने छान के ऐड करना है। समनक जो है आप लोगों को किसी भी स्टोर से इजीली जो है मिल जाएगी या फिर आप लोग किसी भी पंसार की शॉप से इसे इजीली परचेज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम इसमें मैदा को छान के ऐड करेंगे ताकि इसमें जितनी भी गुठलियाँ हैं वो अच्छी तरह से ख़त्म हो जाएँ और इन दोनों चीज़ों को जो है हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। समनक और मैदा अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। तो अब यहाँ पर हम इसमें पानी ऐड करेंगे। यहाँ पर हम तकरीबन दो से तीन लीटर के करीब हम इसमें पानी ऐड करेंगे, लेकिन फर्स्ट में जो है आप लोगों ने थोड़ा थोड़ा जो है इसमें पानी ऐड करना है और इसकी जो है अच्छी तरह से मिक्सिंग कर लेनी है। नहीं तो आप लोग अगर इसमें एक साथ पानी ऐड कर देंगे तो इसमें गुठलियाँ बन जाती हैं और बहुत ही मुश्किल से इसकी मिक्सिंग होती है। स्पैचुला की हेल्प से हम इसमें जितनी भी गुठलियाँ बनती जाएंगी हम इनको ख़त्म करते जाएंगे। आप चाहें तो हैंड मिक्सर की हेल्प से भी इसकी गुठलियाँ ख़त्म कर सकते हैं। और यहाँ पर मज़ीद हम इसमें दो लीटर और पानी ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। समनक और मैदा अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। तो अभी जो है हमने इनको कुक करना है। अब यहाँ पर हम एक बड़ी कढ़ाई लेंगे। आप लोगों ने अपने sohan halwa के हिसाब से जो है कढ़ाई या बर्तन ले लेना है। जितना मोटा पैने वाला बर्तन होगा उतना ही अच्छा जो है आप लोगों का sohan halwa बनेगा। अब यहाँ पर तकरीबन जो है हम इसमें तकरीबन सात से आठ लीटर के करीब मिल्क ऐड करेंगे। और यहाँ पर मिल्क जो है आप लोगों ने फ्रेश यूज़ करना है। जो ठंडा मिल्क होता है वो नीचे लग सकता है। इस स्टेज पर जो है आप लोगों ने चम्मच को हल्का हल्का सा हिलाते रहना है और मिल्क को जो है आप लोगों ने बॉयल आने का वेट करना है। यहाँ पर दस से पंद्रह मिनट कुक करने के बाद आप देख सकते हैं कि मिल्क को जो है बॉयल आना स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दूध जो है वो अंदर से अच्छी तरह से पकना स्टार्ट हो चुका है, लेकिन इसको ऊपर तक जो है अभी तक उबाल नहीं आया। ये बस इतना जो है हमें ये गर्म चाहिए। तो इसके लिए जो है हम इसकी सीक्रेट रेसिपी जो है वो रेडी कर लेंगे। इस स्टेज पर आप लोगों ने रेसिपी को थोड़ा सा भी स्किप नहीं करना, नहीं तो आप लोगों की जो रेसिपी है वो ख़राब हो सकती है।
अब यहाँ पर हम एक बॉल में पानी लेंगे तकरीबन दो से ढाई कप के करीब और उसमें वन टेबलस्पून के करीब जो है हम फिटकरी ऐड करेंगे। फिटकरी को जो है हमने तोड़ के छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लिया है। इस तरह ये जो है अच्छी तरह से पानी में डिज़ोल्व हो जाती है। और साथ ही हम इसमें वन टेबलस्पून भर के टाटरी ऐड करेंगे। इसको आप सिट्रिक एसिड भी बोल सकते हैं। ये आप लोगों को किसी भी पंसार की शॉप से ईजिली मिल जाएगा। और दोनों चीज़ों को जो है आप लोगों ने पानी के अंदर अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर फिटकरी और टाटरी जो है पानी के अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। तो अब जो है इनको यूज़ किस तरह से करना है, आप लोगों ने वीडियो को जो है बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। यहाँ पर दूध जो है पकना स्टार्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं अच्छी तरह से दूध पक रहा है। तो यहाँ पर हम एक कप के साथ जो है मेजरमेंट वाला जो कप होता है या कोई सा भी आप ले सकते हैं, उसके साथ जो है हमने इसमें भर के जो है थोड़ा थोड़ा इसमें पानी ऐड करते जाना है। कोशिश करिएगा कि जितना कम यूज़ पानी हो सकता है इतना ही आप लोगों ने इसमें ऐड करना है। और इस पानी से जो है हमने दूध को फटाना है और दूध के हिसाब से जो है आप लोगों ने इसमें ये खट्टा पानी ऐड करना है। और इससे जो है एक तो दूध फट जाएगा, दूसरा हमारा sohan halwa जो है दानेदार बनेगा। और ये जो अंगूरी हमने इसमें ऐड किया है इसको जो है ये थोड़ा सा हार्ड रखता है और जिससे जो हमारा हलवा जो है वो दानेदार रहता है। टोटल जो है हमने इसमें एक कप के करीब जो है खट्टा पानी इसमें ऐड किया है और दूध जो है अच्छी तरह से फट चुका है। अब यहाँ पर हम इसमें प्यारा सा original multani sohan halwa वाला जो कलर है देना है, तो इसमें हम थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर ऐड करेंगे। आपके पास अगर ऑरेंज फूड कलर नहीं है तो आप इसमें येलो वाला भी थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। दोनों का जो है वो सेम रिजल्ट मिलता है और इसको भी हम मज़ीद पकाते जाएंगे। अभी जो है हम इसमें शुगर ऐड करेंगे और यहाँ पर हम इसमें दो कप के करीब शुगर ऐड कर रहे हैं। अगर आप लोगों के पास लिक्विड ग्लूकोज़ है तो आप लोग शुगर की मिकदार को कम कर सकते हैं। अभी जो है हम इसमें बाद में लिक्विड ग्लूकोज़ ऐड करेंगे, इसीलिए जो है हमने फर्स्ट में शुगर जो है थोड़ी सी कम ऐड की है। तो साथ ही हम इसमें देसी घी भी ऐड कर देंगे ताकि हमारा जो sohan halwa है वो नीचे ना लग जाए। देसी घी ऐड करने के बाद अभी हम इसमें लिक्विड ग्लूकोज ऐड करेंगे और यहाँ पर थाउजेंड ग्राम के, के हिसाब से यानी कि एक किलो के हिसाब से जो है हम इसमें लिक्विड ग्लूकोज ऐड कर रहे हैं। और ये जो है हमने बेक हाउस से ऑनलाइन परचेज़ किया है। अगर आप भी ऑनलाइन परचेज़ करना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, इसकी लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूँगी, आप उधर से जाके जो है ईज़िली परचेज़ कर सकते हैं। और लिक्विड ग्लूकोज के अलावा आप बेकिंग से रिलेटेड हर चीज़ जो है घर बैठे ईज़िली जो है मंगवा सकते हैं। यहाँ पर लिक्विड ग्लूकोज है वो ठंड की वजह से अच्छी तरह से जम चुका था और बहुत ही मुश्किल से निकल रहा था, तो इसको जो है हमने गरम गरम sohan halwa के अंदर ऐसे ही छोड़ दिया था, तो वो अच्छी तरह से जो है वो इसके अंदर रिमूव हो गया है। तो इसको जो है थैली को हम निकाल लेंगे। अभी जो है मज़ीद हम इसको तकरीबन एक घंटे के लिए पकाते जाएंगे।
यहाँ पर आप लोगों ने जो है जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी। जितना टाइम जो है आप इसको पकाने में लगाएंगे उतना ही जो है आप लोगों का sohan halwa जो है बहुत ही मज़े का बनेगा। और यहाँ पर तकरीबन एक घंटा हो चुका है और आप देख सकते हैं कि sohan halwa का जो कलर है वो बहुत ही अच्छा सा होना स्टार्ट हो चुका है। और मज़ीद जो है हम इसको पकाते जाएंगे। हलवा के अंदर जो है आप लोगों ने चम्मच को जो है रोक रोक के हिलाना है, नहीं तो आप लोगों के हलवे के जो है दाने नहीं बनेंगे अच्छी तरह से। रोक रोक के चम्मच को हिलाएंगे तो अच्छी तरह से जो है इसके दाने बनेंगे। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हलवे के अंदर बहुत ही कम पानी रह चुका है। तो अभी हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड करेंगे। आप चाहे तो इसमें साबुत इलायची भी ऐड कर सकते हैं। और मज़ीद जो है हम इसको पकाते जाएंगे। तकरीबन तीन घंटे कुक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा हलवा जो है वो पकने पे आ चुका है। तो अभी हम इसमें थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। स्टेज पर आप लोगों को जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर नहीं भी ऐड करेंगे तो फिर भी बहुत ही मज़े का sohan halwa बनेगा। अभी जो है मज़ीद हम इसको पाँच से दस मिनट के लिए पकाएंगे ताकि हमारा हलवा जो है वो अच्छी तरह से तारदार बन जाए। मज़ीद दस से पंद्रह मिनट कुक करने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारे हलवा के अंदर जो है वो तार बनना स्टार्ट हो चुकी है। तो अभी जो है हम इसको मज़ीद पाँच से सात मिनट के लिए कुक करेंगे। आप लोगों ने इससे एक्स्ट्रा कुक बिल्कुल भी नहीं करना, नहीं तो ये नीचे लगना स्टार्ट हो जाएगा। और इसको जो है जैसे ही हम चम्मच में उठाएंगे तो ये नीचे बड़ी मुश्किल से गिरेगा। बस यही स्टेज है इसका जो है बहुत ही अहम स्टेप होता है। इस स्टेज पर जो है आप लोगों ने फ्लेम को जल्दी जल्दी से जो है बिल्कुल ही लो कर देना है। तो अब जो है हम इसमें एक बहुत ही अहम चीज़ ऐड करेंगे जो कि हमारे हलवा का बहुत ही मज़े का फ्लेवर बनेगा। माशाल्लाह से आप देख सकते हैं कि हमारा हलवा जो है कैसे दानेदार यमी किस्म का बन चुका है। तो अभी यहाँ पर हम आधा किलो देसी घी लेंगे और अच्छी तरह से हमने इसको गर्म करके इसमें ऐड कर देंगे और इस स्टेज पर जो है फ्लेम को ऑफ कर देंगे और हलवा को जो है एक घंटा के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। यहाँ पर हमारा हलवा जो है वो थोड़ा थोड़ा सा अभी गर्म है, तो इसको जो है हमने दूसरे बर्तनों में जो है ट्रांसफ़र करते जाएंगे जिसमें जो है हमने इसको शेप देनी है। तो यहाँ पर हम एक जो है पैन लेंगे और उसमें जो है हम हलवे को ट्रांसफ़र करते जाएंगे। आप लोग स्टेज पर जितने भी बर्तनों में आप लोग इसको ट्रांसफ़र करना चाहते हैं कर सकते हैं और स्पैचुला से हम इसको इस तरह से अच्छी तरह से सेट करते जाएंगे। यहाँ पर हलवा को जो है हमने अच्छी तरह से सेट कर लिया है। तो इस तरह से जो है हमने स्पैचुला की हेल्प से बीच में जो है निशान लगा देंगे और इसके अंदर जो है हम ड्राई फ्रूट लगा देंगे। अब इतनी मेहनत कर लेने के बाद इतना मज़ेदार sohan halwa तो बन ही गया है, तो क्यों ना हम इसे बिल्कुल ही असली multani sohan halwa के जैसा डेकोरेट क्यों ना करें।
इस स्टेज पर आप लोगों को जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो आप इसके ऊपर लगा सकते हैं, बहुत ही मज़े का बनता है। और हम इस ट्रे को जो है बादाम, पिस्ता और अखरोट और काजू से जो है डेकोरेट करेंगे। यकीन माने अगर आप इसे घर पे तैयार कर लेंगे तो कोई भी गैस नहीं कर पाएगा कि आप लोगों ने इसे खुद ही घर पर तैयार किया है। बहुत ही मज़े का बनता है, सेम टेस्ट और सेम ही कलर के जैसा बनता है। जब आप इसको ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह बहुत ही पसंद आएगा। सो, इस स्टेज पर अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ जल्दी जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर दीजिए और अपना प्यारा सा कमेंट सेक्शन में फीडबैक लाजमी दीजिए कि आप लोगों को ये मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी है। अब यहाँ पर हमारे पास कुछ multani sohan halwa के खाली बॉक्स रखे थे तो हम इनमें भी कुछ जो है हलवा डाल के इसको सेट कर लेंगे। इस तरह अगर आप किसी को देना चाहते हैं तो यकीन माने ज़रा सा भी कोई गैस नहीं कर पाएगा कि आप लोगों ने इसको जो है घर से तैयार करके भेजा है या आप लोगों ने इसको जो है बाहर से परचेज़ करके भेजा है। कमाल का जो है हलवा बनता है, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब भी दिल करे आप इसको ट्राई करें और घर में बना के ईज़िली जो है आप इसको तकरीबन फिफ्टीन डेज़ ट्वेंटी डेज़ तक जो है आप इसको खा सकते हैं। बहुत ही मज़े का कमाल का हलवा बनता है। अब इन बॉक्सेस को भी हम ऊपर से अच्छी तरह से डेकोरेट कर लेंगे ताकि कोई भी गेस ना कर पाए कि हमने इसको घर पे तैयार किया है। यकीन माने जब आप इसको एक बार बना लेंगे ना, यकीन माने आप इसको बार बार बनाएंगे और कभी भी बाहर से परचेज़ नहीं करेंगे। यहाँ पर हमने तकरीबन एट लीटर के करीब जो है हमने इसमें मिल्क ऐड किया है और पाँच से छः किलो जो है हमारा ईजीली जो है sohan halwa बन के तैयार हो जाता है। दो से ढाई घंटे की मेहनत होती है और माशाल्लाह से इतना सारा जो है हमारा हलवा बन के तैयार हो जाता है।
Multani sohan halwa के अलावा आप मेरे चैनल पर बहुत ही मज़े का मखंडी हलवा जो कि बहुत ही कम टाइम और बहुत ही कम मेहनत में आप बना के एंजॉय कर सकते हैं और बेकिंग से रिलेटेड इजी केक रेसिपीज़ भी वॉच कर सकते हैं, जिसमें आप अवन और विदाउट अवन रेसिपीज़ भी इंजॉय कर सकते हैं और बच्चों से related healthy paratha recipes, healthy kebab recipes भी देखना मत भूलिएगा। I hope कि ये मेरी आज की रेसिपी आप लोगों को बहुत ही अच्छी लगी होगी। रेसिपी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक किए बगैर मत जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपना प्यारा सा फीडबैक लाजमी दीजिएगा। तो मिलते हैं और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।